0.5 सेकंड मतलब 140 km रप्तर वाल बॉलार के हाथ से बैट्समें तक पहुचने में टाइम लगता है सिर्फ और सिर्फ 0.5 सेकंड आप तोरह साइन्टिफिक लिए आते हैं हमारा कॉंसियस माइन का सोचने का स्पीड होता है 60 बीट्स पर सेकंड मतलब आप लगबग पकल लीजिए पर सेकंड में हम लोग 5 से 6 शबदी सिप पर सकते हैं आप तोरह प्रैक्टिकली सोचें सिप 0.5 सेकंड में बैट्समें को ए देखना हो रहा है बॉल शॉट्पीज गिरा है good length spot या full length उसके साथ ही साथ उसको A.V सोचना हो रहा है उसको front foot खेलना है या back foot उसके साथ ही साथ उसको A.V सोचना हो रहा है उसको off side खेलना है या on side उसके साथ ही साथ उसको A.V सोचना हो रहा है उसको over the ground खेलना है या down the ground और इतना सब कुछ सिफ 0.5 second में calculation करने के बाद batsman ने उस ball को boundary के बाहर भेजा पर आपको क्या लगता है conscious mind का सिफ 60 beats per second बाला speed लेके कोई batsman इतना सब कुछ calculation सिफ 0.5 second में कर सकता है impossible यह तो ऐसा बात हो गया ना सिफ आप एक जीवी डेम बाला phone लेके PUBG खिलने जा दो ओ भी international level और यहां पर ही subconscious mind का function स्टार्ट होता है क्योंकि subconscious mind का processing speed होता है 400 billion beats per second वीडियो को पूरा देखते रहिए क्योंकि ऐसा वीडियो आपको internet पे किसी जगा नहीं मिलेगा अगर आप subconscious mind के ऊपर मेरा पिछला वाला वीडियो नहीं देखे तो उपर आई बटन में क्लिक करिए और पहले ओ वीडियो देखके आईए क्योंकि बिना ओ वीडियो देखे आपको ए वाला वीडियो समझ नहीं भी आ सकता है तो पिछला वीडियो में नहीं बता है कि चार टाइप का brain stages के अंदर से हम लोग हर दिन गुजरते हैं नमबर वन डेल्टा स्टेज जब हम लोग सोते हैं नमबर टू बीटा स्टेज जब हम लोग रोज कर जिंदगी का काम करते हैं नमबर 3, alpha stage, जब हम लोग का learning या सीखने के time, हम लोग बहुत ध्यान से, जब कुछ देखते हैं, सुनते हैं, या observe करते हैं, और नमबर 4, theta stage, जब हम लोग सोने वाली ही होते, या सो के उठनी ही वाली होते, या नहाने के time, तो यहां तक आप लोग समझे, आप आते हैं नया update पे, क्योंकि मुझे पता है, अगर सब कुछ information में आपको एक साथ दे दू, आपको कुछ नहीं समझ जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके information आपको देता हूँ, और उसको explain करके आपको समझाता हूँ, जिससे आप पूरा पूरी समझ पाए, so, मा की कोक से 2 साल की उमर तक हम लोग सबी delta stage से होके गुजरते हैं, इसलिए 2 साल की उमर तक हमारा जिन्देगी में क्या हुआ है, हम लोग को कभी किसी को याद नहीं रहता, क्योंकि उस ताइम हम लोग का आँख खुला हुआ होते हुए भी हम लोग सोते, 2 साल की उमर से 7 साल की उमर तक हम लोग का brain theta stage में चला जाता है इस time हम लोग एक and qualidade zone में रहते सच कौनसा है और सपना कौनसा है इसके अंदर हम लोग फरक नई कर पाते क्यूंकि हम लोग एक lucid stage मेरे चले जाते इस ताइम हम लोग को ऐसा कुछ दिखाए देता है जो हमारा पेरिंस या नॉर्मन लोगों को नहीं दिखाए देता है इसलिए कभी-कभी देखना दो से तीन साल के बच्चे अपने आप से ही बात करते हैं उन लोग अपना इनर वर्ल्ट और आउटर वर्ल्ट का बीच का डिलेमा में रहते हैं यहां तक आप समझे राइट बिट्विन डा एड जीरो टू सेवन एक बच्चे का दिमाग कम्प्लीडली सबकॉंसे स्टेट में रहते हैं इस टेम उन लोग का पूरा फोकस आउटर वर्ल्ट के जगा इनर वर्ल्ट में रहते हैं साथ साल की उमर के बाद एक बच्चे का एक अटेंशन धीरे धीरे बाहर के दुनिया के तरब जाता हैं और उन लोगों का brain waves भी धीरे धीरे alpha stage में move होना स्टार्ट होता हैं तो जिन्देगी का पहला साथ साल उन लोग एक imaginary दुनिया में रहते हैं और जैसे जैसे उन लोग का brain alpha stage में जाता हैं उन लोग धीरे धीरे बाहर के दुनिया से interact करना स्टार्ट करता हैं और जैसे जैसे उन लोग बाहर के दुनिया से इंटरक करना स्टार्ट करते हैं, उन लोग के अंदर एक internal chemical change, ये hormonal change होना स्टार्ट होता है, जो ऐसा change होता है कि उन लोग बाहर के दुनिया से सब कुछ सीखना स्टार्ट करते हैं, जो भी सुनता है, जो भी देखता है, जो भ बीटा स्टेज में चल जाता है और एक पाहर का दुनिञा से जहाधा डीएल होता है जादा तर लोक लोग लेबिल बीटा स्टेज में रहते जैसे मैं इस वीडियो में बात हुआ आप एक उत बीटा स्टेज में हो सापोस्ट किसी को वीडियो बहुत अच्छा लगा वह एक दम observation के साथ इस वीडियो को देख रहे या सुन रहा है उसको हद एक शब्द में जो बोल रहा हूं वह एक दम उसको एब्जोब कर रहे हैं फिट से वह बीटा स्टेज से अलफा स्टेज में आ आना ही होगा तो यहां तक आप समझे राइट मैंने हमारा माइन को इस सरकेल के अंदर रिप्रेजन किया अच्छे से इसको देखिए तो आप जब जनम लिए उस ताइम आप पूरा सबकॉंशेस माइन के कंच्रोल में ही थे कैसे पता चला क्यूंकि अभी हम लोग स्टाड अगर मैं आपको समझा हूँ तो सबकॉंशेस माइन एक आटो रिकोर्डर के जैसा है जो हमारा सबकॉंशेस माइन पर रहता है जो जनम लेते ही हमारा आटो रिकोर्डर ओन हो जाता है जिसको चाहते हुए भी हम लोग बंत नहीं कर सकते है जो भी सुनते हैं जो भी देखत और साल रुमर तक वी से कष्ट हुआ हुआ है उसकी बैसिस पर हमारा येशर हमारा करेक्टर हाथ सबकूछ 12 साल की उमर तक हमारा सबकॉंसियस माइन पर जो भी रेकॉर्ड हुआ है उसकी बेसिस पर ही होता है आपका कैरेक्ट्यार या आपका सोचने का तरीका जैसा भी है 12 साल की उमर तक आपका सबकॉंसियस माइन पर जो भी रेकॉर्ड हुआ है उसके बेसिस पर ही होगा तो इसका मदलब क्या, अगर कोई 12 साल की उमर तक खराब कुछ सीखा, अगर कोई 12 साल की उमर तक बहुत कुछ खराब चीज का सामना किया, जैसे domestic violence, sex assessment, etc. तो उलों को character भी क्या ऐसा ही बिल्ड होगा, उलों को character खराब ही होगा, जी बिल्कुल नहीं, इसको बोलते 21 Days Habit Challenge, आ इसलिए बहुत सारा motivational speaker, a leader, जो लोग के एचीज पता होता है, वो लोग 21 Days Transformation Challenge लेते हैं, क्योंकि 21 दिन हर दिन practice करने से, आपका subconscious mind का pattern change किया जा सकता है, For example, suppose किसी को बहुत गुस्सा आता है, उस टेम उसको कुछ भी control नहीं रहता है, वो क्या बोलता है और क्या behave करता है, वो नहीं चाहते हुए भी, वो कुछ भी बुड़ा बोल देता है, अगर वो वेक्ती 21 दिन ऐसा सोच लिया न, कि मुझे जितना भी गुस्सा आए, मैं कि किसी को कुछ नहीं बोलूँगा, अगर वो 21 दिन तक अपना गुस्सा को control कर लिया, तो उसका subconscious mind पे जी पैटर्न होना start हो जाता है, और वो गुस्से को ठीक कर सकता है, किसी को अगर गिटार बजने का कुछ नहीं आता न, वो अगर हर दिन गिटार लेके थोड़ा थोड़ करके बजाता रहे हर दिन, तो 21 दिन में उसका subconscious mind का pattern change हो जाता है, और 21 दिन के बाद उसको भी समझ में आता है, अच्छा यह वाला सूर यहां पे काम करता है, अच्छा यह वाला सूर यहां पे, उसको भी समझ आता है, और ऐसे ही कोई भी इंसन पहला दिन आके ही 140 km बॉल क को छक्का नहीं मार सकता हर दिन प्रैक्टिस कर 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 उसका subconscious mind का pattern इतना strong हो गया है, क्यों आप easily 140 km बॉल को छक्का मार के बावंडरी के बार भेच सकता है, क्योंकि subconscious mind का processing speed होता है 400 billion beats per second, और इसलिए boxing में block punch, block punch, block punch, block punch, block punch, block punch, इतना बात सिखा जाता है, इतना बा क्यों होता है, क्यों अगर कोई मारने आया है, आप अपने बच्चे को जैसे तयार करोगे, 80% चांस उसका character भी ऐसा ही वील्ड होगा, और दोस्तों, सपोस्कोई बच्चा खेल रहा है, अब उसके पास जाके आपका कोई दोस्स से ऐसा कुछ बात बोले, जो उस बच्चे क सुनने का लाइग नहीं, हो सकता है वो बच्चा खेल रहा है, अपका बातों पर ध्यान नहीं दे रहा है, बट उसका सब कुंस्योस माइं का रिकॉर्डर रहा है, उसमें सब कुछ रिकॉर्ड हो जाता है, अब जो भी बुलते हो, अच्छा या बूरा, और जो बात में उस बेस प्रशा भी बत प्रशा रहा है, बात में विल्क गार्वार सब कुछ प्रण नहीं है, तो इस वीच साल पहले अगर उसमें पर नहीं लगाए, तो स्टाट इट इट प्रम तोड़े, क्यूंकि एक्टी दिन मैं पैसा डबल हो या ना हो, चारेक्टर जारूद चेंग अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी नॉलेच या मोटिविशन मिला है ना तो इस वीडियो को एक लाइक करना मद पूलना एक वीडियो को शेयर करिए आपका फ्रेंस और फैमिलिस के साथ क्योंकि खुशिया बाटने से ही बचती है मेरा चैनल को सब्सक्राइब और उस नोटिफिकेशन बेल को आउन करना मत भूलना मैं नेम इस दिपायन और थैंक यू सो मच फो वाचिंग